गहरे समुद्र की कुछ मछलियों में अल्ट्रा ब्लैक त्वचा होती है, जो लगभग सभी रोशनी को सोखने में सक्षम होती है, जिसके कारण मछली लगभग गायब सी नजर आती है और इसी गायब होने के छलावरण से बड़ी आसानी से शिकार कर सकती हैं। ड्रैगन फिश एक ऐसी ही मछली है जो समुद्र की गहराई में दो से पाँच किलोमीटर नीचे रहती है, वहीं अंडे भी देती है। स्टोमिडी परिवार की ड्रैगन फिश आकार में जितनी छोटी होती है, उतनी ही डरावनी भी होती है। उसका मुंह भी बहुत डरावना होता है। इसकी लंबाई औसतन छः इंच ही होती है। आमतौर पर ये 1500 से 2000 मीटर की गहराई में पाई जाती हैं। मेल ड्रैगन फिश फीमेल से बहुत छोटा होता है। ये प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर में अधिक पाई जाती हैं। इसके दांत बहुत लंबे तथा नुकीले होते हैं ताकि शिकार इसकी पकड़ से छूट ना पाए। ड्रैगन फिश समुद्र की गहराई में फैले अंधेरे में रोशनी की पूर्ति के लिए ब्लू और रेड कलर की रोशनी पैदा कर सकती हैं। तो ये थी ड्रैगन फिश।